हेलो गाइस, इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ Euro 2020 का आज का मैच डेनमार्क वर्सेस बेल्जियम के बीच में। तो मैच स्टार्ट होगा आज 9:30 पीएम पर, कंफर्म लाइनअप्स आ जाएगा 8:30 पीएम पर। कंफर्म लाइनअप्स और आफ्टर लाइनअप फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट है टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना, ज्वाइन कर लो। सिंपली जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको लिंक मिल जाएगा। उस लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। After line up final team Telegram channel पे मिलेगा और जो भी फर्दर अपडेट्स न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आएगा टेलीग्राम चैनल पे आएगा, तो डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। तो फिर से एक बार आपको नोटिफाई कर देता हूँ, टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि after line up final team और जो भी फर्दर अपडेट्स आएगा टेलीग्राम चैनल पे आएगा, तो डेफिनेटली ज्वाइन कर लो। ज्वाइन कैसे करना है, एक ही तरीका है, सिंपली जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। ऑलरेडी 24,000 से आसपास ही लोग ज्वाइन हो चुका है, अब भी ज्वाइन करो, फ्री में बेनिफिट्स उठाओ। तो टेलीग्राम चैनल पे डेफिनेटली ज्वाइन करना, आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, लिंक के थ्रू से ज्वाइन कर लो। अब बात कर लेते हैं रिसेंट फॉर्म और हेड टू हेड रिकॉर्ड की। तो डेनमार्क लास्ट फाइव मैचेस में एक मैच ड्रॉ, थ्री मैच विन और एक मैच लॉस किए थे। और लास्ट मैच में सबसे बड़ा एक इंसिडेंट हो गया था, इनका जो कैप्टनसी कर रहा था एरिक्सन, वो थोड़ा सा मतलब फील्ड में ही इंजर्ड नहीं बोलूँगा उसको, थोड़ा हार्ट प्रॉब्लम आए थे और वो सब्स्टिट्यूट हुआ था और मैच को ऑलमोस्ट कॉल्ड अप कर दिया गया था। लेकिन उसके बाद जब एरिक्सन थोड़ा अच्छा हो गया था, मतलब उनका हेल्थ सही हो गया था डॉक्टर दिखाने के बाद, तो उसके बाद फिर से मैच स्टार्ट हुआ था और वहाँ पे फिनलैंड उनको हराया था। जो डेनमार्क को जीतना चाहिए था वो मैच हार गया था। तो इस मैच में और भी ज़्यादा प्रेशर होगा, सामने बेल्जियम जैसे स्ट्रॉन्ग टीम है। लास्ट फाइव मैचेस में बेल्जियम थ्री मैच में विन किया है, दो मैच में ड्रॉ किया है और इनके पास क्वालिटी स्ट्राइकर है। अभी भी केविन डी ब्रुइने अवेलेबल नहीं है, फिट नहीं है, आ, इस वजह से अभी स्क्वाड ज्वाइन नहीं किए हैं। केविन डी ब्रुइने अगर खेलता और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाता, लेकिन अभी केविन डी ब्रुइने के अलावा भी टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है। जिस टीम के पास रोमेलू लुकाकू है उस टीम का गोल स्कोरिंग एबिलिटी में कोई भी शक नहीं होते हैं। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे तो यहाँ पर बेल्जियम डेनमार्क एकदम बराबर है। लास्ट फाइव मैचेस में बेल्जियम ने टू टाइम जीते थे और रिसेंटली जो दो मैच हुआ था वो दो मैच में जीते थे। डेनमार्क ने दो मैच जीते और एक मैच ड्रॉ हुए हैं। सो अब बात कर लेते हैं पॉसिबल लाइनअप्स की। सो पॉसिबल लाइनअप्स पहले मैं बेल्जियम की बात करना चाहूँगा। गोल कीपर्स में आपको टीबुइट कुट्रियस खेलते हुए दिख जाएगा। आ, उसके बाद मिडफील्ड सॉरी डिफेंडर्स की बात करूँ तो टॉबी अल्डरवेल्ड है, बयाटा है, भरमिलिन है, थॉमस मुनियार भी डिफेंस में आपको दिख जाएगा। तो ये चारों ही डिफेंडर्स इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि बेल्जियम के पास क्वालिटी है डिफेंस में, तो क्लीन शीट रख सकते हैं। तो अगर आप क्लीन शीट प्रेडिक्ट कर रहे हो बेल्जियम के लिए तो डेफिनेटली ये चार डिफेंडर्स को आपकी टीम में रख लेना।
मिडफील्डर्स की बात करूँ तो लेंडर डोंडेकर, थोड़ा न्यूज़ आ रहे एडन हजार्ड स्टार्ट कर सकते हैं, अगर वो फिट अवेलेबल होगा तो वो स्टार्ट करेगा। तो मोस्ट प्रॉब्ली करास्को या डेन डोंकर के प्लेस पे वो मोस्ट प्रॉब्ली खेलने वाला है एडन हजार्ड। अगर वो खेलेगा तो एक मास्टर पिक होगा, क्योंकि नेशनल में बहुत अच्छे परफॉर्मेंस रहता है। थोड़ा इंजरी कंसर्न है एडन हजार्ड का, लेकिन वो अगर खेलेगा तो एक बढ़िया ऑप्शन बनेगा। सो अभी जो पॉसिबल लाइन आपसे दे रखे हैं उनके बारे में मैं डिस्कस करना चाहूँगा। आपको डेंडंकर खेलते हुए दिख जाएगा, थेलेमेनास है, थॉर्गन हेजार्ट है, स्ट्राइकिंग फोर्स पे आपको डी मार्टिन्स, रोमेलू लुकाकू, यानिक करास्को खेलते हुए दिख जाएगा। रोमेलू लुकाकू इस टीम का पेनाल्टी टेकर है, फ्री किक कॉर्नर टेक करेगा थेलेमिनास, और थेलेमेनास बहुत अच्छा परफॉर्मेंस पुटअप कर रही है रिसेंटली, तो एक बढ़िया ऑप्शन होगा। केविन डिब्रुइने नहीं है तो थेलेमेनास के पर पास एबिलिटी और मतलब चांसेस है कुछ मैच खेलने के लिए, ठीक है। तो थेलेमेनास बहुत अच्छा परफॉर्मेंस पुटअप कर सकते हैं। बहुत लोग इनको ड्रॉप करने वाले हैं, लेकिन अब ड्रॉप मत करना, असिस्ट पोटेंशियल अच्छे हैं, टैकलिंग इंटरसेप्शन भी बहुत अच्छा कर लेते हैं। सो, इस टीम की तरफ से फ्री किक कॉर्नर और पेनल्टी लेगा यही दो प्लेयर, तो ये दो प्लेयर मास्टर पिक है। टॉप पिक की बात करूँ तो डिफेंस में क्लीन शीट के लिए अगर आपको जाना है तो चारों ही डिफेंडर्स इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब अगर आपको कुछ गिने चुने डिफेंडर्स लेना है तो Thomas Meunier must have pick, last match में सब्स्टिट्यूट आके गोल किए थे। उसके साथ साथ टॉबी अल्ड्रोइल बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, क्रॉस बहुत अच्छा करते हैं, असिस्ट पोटेंशियल रखते हैं, टैकलिंग इंटरसेप्शन भी अच्छा कर लेते हैं। बोयोटा लास्ट मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस पुटअप किए थे, तो ये तीन डिफेंडर्स को मैं सजेस्ट करूंगा। भरमिलिन एक न्यू डिफेंडर से उतना खास परफॉर्मेंस नहीं है रिसेंटली, लेकिन अच्छा करते हुए दिख सकते हैं। देखो बड़े प्लेयर्स के सामने प्लेयर अच्छा करते हैं, जब छोटे टीम के खिलाफ खेलते मतलब लिए खेलते तो अब उतना अच्छा परफॉर्मेंस पुटअप नहीं कर पाते, तो यहाँ पे भरमिलिन भी अच्छा करते हुए आपको दिख सकते हैं, ठीक है। सो टॉप पिक में Toby Alderweireld, Boyata, Thomas Meunier, Tielemans, Thorgan Hazard, D Martens, Romelu Lukaku, Yannick Carrasco, तो इनमें से ज़्यादातर प्लेयर्स पिक करने की कोशिश करना। क्लीन शीट प्रेडिक्ट कर रहे हो, भरमिलिन भी बहुत अच्छा चॉइस है। अब बात कर लेते हैं डेनमार्क टीम की। सो डेनमार्क के लिए आपको केस्पर शेमिचल गोलकीपिंग करते हुए दिख जाएगा। डिफेंस में डैनियल ओआस है, यहाँ पे सिमिन केजार, आंद्रेस क्रिश्चियन, जोकिम महले। तो देखो डेनमार्क टीम के पास क्वालिटी तो है ही, आ, बेल्जियम को भी थोड़ा प्रेशर में ला सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच में एक बहुत बड़ा हादसा हुआ था इस टीम के लिए। इनका मेन प्लेयर एरिक्सन बाहर हो चुका है आ, क्योंकि उनका थोड़ा हार्ट प्रॉब्लम है। सो डिफेंस बहुत अच्छे हैं, डैनियल ओयास मस्ट है पिक है, किसी भी टीम को प्रेफर कर रहे हो डैनियल ओयास आपकी टीम में होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अगर आपको डिफेंस में और भी प्लेयर चाहिए तो क्रिस्टियसन को आप देख सकते हो, अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। महले भी डिसेंट फॉर्म है, कजेर भी अच्छे हैं, चारों ही डिफेंडर्स बहुत अच्छे परफॉर्मेंस पुटअप किए हैं और बड़े क्लब के लिए भी खेलते हैं चारों ही डिफेंडर्स। मिडफील्डर्स की बात करूँ तो मैथिस जेंसन है, पीरे एमली हॉजबेच है जो आपको टॉटनहम के खिलाफ से खेलते हुए दिखते हैं, क्लब फुटबॉल प्लेयर ज़बरदस्त है, टैकलिंग इंटरसेप्शन के साथ साथ इस टीम के तरफ से फ्री किक कॉर्नर भी टेक करते हैं, तो इंपॉर्टेंट होगा हॉजबेच। थॉमस डेलनी है और अटैकिंग सेक्शन में आपको Yussuf Poulsen, Jonas Wind, Martin Braithwaite खेलते हुए दिख जाएगा। अगर आपको रिस्की ऑप्शन चाहिए स्ट्राइकर में जोनास वाइंट बहुत अच्छा इफेक्टिव साबित हो सकते हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। मैक्सिमम लोग मार्टिन ब्रेथवेट के साथ जाएगा, तो आप सेफ्टी के लिए मार्टिन ब्रेथवेट के साथ जा सकते हो, लेकिन ब्रेथवेट से मुझे जॉनस वाइंड ज़्यादा पसंद है। साथ में पॉलसेन भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस लास्ट मैच में पुटअप किए थे, लेकिन पॉलसेन ऐसे प्लेयर है जो जल्दी सब्स्टिट्यूट हो सकते हैं अटैकिंग ऑप्शन में, इस वजह से मैं उनको उतना खास इंपॉर्टेंस नहीं देता हूँ। थॉमस डेलनी एक ऐसे प्लेयर है जैसे एनगोलो कांटे है, टैकलिंग इंटरसेप्शन अच्छा कर लेते हैं, गोल असिस्ट उतना करते नहीं है, लेकिन टैकलिंग इंटरसेप्शन से अच्छा पॉइंट आपको दे सकते हैं, 25 प्लस पॉइंट इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हो। सो इस टीम से टॉप पिक की बात करूँ, केस्पर शामिचल मास्टर पिक है, आ, क्योंकि उसका रीज़न है सामने रोमेलू लुकाकू है, तो ज़्यादातर ऑन टारगेट फेस करने पड़ेगा केस्पर शामिचल को और ज़्यादा सेव भी दे सकते हैं। डिफेंस में डैनियल वास है, यहाँ पे मिडफील्डर्स में हॉजबॉज इंपॉर्टेंट है, थॉमस डेलनी इंपॉर्टेंट है। अटैकिंग में तीनों ही प्लेयर अच्छे हैं, लेकिन मैं खास करके मार्टिन ब्रेथवेट और जॉनस वाइंड को प्रेफरेंस दूंगा। इस टीम के तरफ से पेनल्टी लेगा मार्टिन ब्रेथवेट, इस टीम के तरफ, सॉरी लास्ट मैच में मार्टिन ब्रेथवेट पेनल्टी नहीं लिया था तो हॉजबॉज लिए थे, तो फिर से हॉजबॉज आपको लेते हुए दिख सकते हैं। फ्री किक कॉर्नर भी लेते हैं, पेनल्टी भी ले सकते हैं। लास्ट मैच में मिस किया था पेनल्टी, ये चीज़ भी है, तो मार्टिन ब्रेथवेट भी ले सकते हैं। तो ये दो प्लेयर मेनली आपको फ्री किक कॉर्नर और पेनल्टी लेते हुए दिखेगा, तो दोनों ही प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टॉप पिक में मार्टिन ब्रेथवेट, हॉजबॉज, डैनियल वास, केस्पर शामिचेल और वाइंट पॉलसेन भी है, तो इनमें से ज़्यादातर प्लेयर्स पिक करने की कोशिश करना। सो, उसके बाद आ, मेरा जो prediction इस मैच में, बेल्जियम तीन गोल दागेगा, एक गोल डेनमार्क की तरफ से मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ, तो थोड़ा हाई स्कोरिंग मैच मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, three one type of match. अगर आपको क्लीन शीट प्रेडिक्ट कर, आ, करना है जैसे टू ज़ीरो या वन जीरो से बेल्जियम, तो डिफेंडर सारे ले लेना। मैं three one type of score sheet predict कर रहा हूँ, तो मेरा टीम भी कुछ उस टाइप ऑफ ही होगा। ज़्यादा मैं अटैकिंग फोर्स पे ध्यान दूंगा दोनों ही टीमों से। सो ये मेरा एक्सपेक्टेशन है इस मैच में, थ्री ऑन बेल्जियम विन। Uh, मेरा जो फैंटेसी टीम है ये है मेरा फैंटेसी टीम। गोलकीपर्स में मैं शैमिचल को पिक किया हूँ, डिफेंस में अल्टरवेल्ड, बोयाटा, डैनियल ओएस, थॉमस मुनियर को मैं लिया हूँ, वाइस कैप्टनसी भी दिया हूँ क्योंकि अटैकिंग सेक्शन पे खेलते ले दे रखे डिफेंस में और प्लेयर्स में क्वालिटी है, क्लीन शीट का पॉइंट भी देने का क्षमता रखते हैं, तो वाइस कैप्टन मेरा थोड़ा रिस्की है थॉमस मुनियर। अगर सेफ्टी जाना है मार्टिन्स, थॉर्गन हैजार्ड, थेलेमेनास जैसे प्लेयर को ट्राई कर सकती हो। मिडफील्डर्स में मैं थेलेमेनास, थॉर्गन हैजार्ड, पी हॉजबॉज, या अटैकिंग में मैं Romelu Lukaku, D Martins, Braithwaite. बहुत लोग मार्टिन्स को ड्रॉप करेगा लेकिन अच्छा प्लेयर है, कभी भी परफॉर्मेंस पुटअप कर सकते हैं। तो अगर आपको रिस्क नहीं लेना है मार्टिन्स को ड्रॉप करो। इस डिफेंस में एक्स्ट्रा बेल्जियम की डिफेंडर्स लो, जैसे भर्मिलिन हो गया, तो ये चेंज आप कर सकते हो। मार्टिन्स भर्मिलिन आपका चॉइस। मेरा कैप्टनसी मैं दिया हूँ रोमेलू लुकाकू का, जो सेफ चॉइस है और सही भी चॉइस है। वाइस कैप्टन मेरा थॉमस मुनियर है, अगर वाइस कैप्टनसी चेंज करना चाहते हो कर सकते हो। ये मेरा अभी तक का टीम है, लेकिन ये टीम फाइनल नहीं है।
After line up final team आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, तो डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। आफ्टर लाइनअप आपको फाइनल टीम मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, और जो भी फर्दर अपडेट्स न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आएगा टेलीग्राम चैनल पे ही आएगा। तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, उस लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। तो डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो, वहाँ पर ही आपको सारे अपडेट्स मिल जाएगा। और मैं आपको सिंपली तरीके से बताने की कोशिश किया हूँ जो मेन चीज़ें होती है, जैसे head to head record, recent form, possible lineups और माई prediction और माई टीम। तो यही मैं सिंपल तरीके से आपको बताने की कोशिश किया हूँ। I hope ये आपको पसंद आए। पसंद आए तो फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, और जो भी फाइनल टीम होगा आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, ज्वाइन कर लो। आई थैंक यू, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए।